सब्सक्राइब कीजिए ध्येय आईएएस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
आंखों में मंजिलें थी, गिरे और संभलते रहे। आंधियों में भी क्या दम था, चिराग हवा में भी जलते रहे। नमस्कार, मैं रक्षित चारण आप सभी का स्वागत करता हूं Dhyeya TV में। आज हम आपके सामने एक ऐसी खास शख्सियत के साथ मौजूद हैं जिन्होंने अपनी मेहनत और काबिलियत के दम पर सफलता की नई ऊंचाइयों को छुआ है। हम बात कर रहे हैं 56वीं से 59वीं BPSC परीक्षा में सर्वोच्च स्थान प्राप्त करने वाले श्री संजीव कुमार सज्जन की। आज हम संजीव जी के संघर्ष से सफलता के सफर की कहानी सुनेंगे उन्हीं की जुबानी, लेकिन इससे पहले आइए नजर डालते हैं उनके जीवन पर।
दिल में जज्बा और मन में दृढ़ संकल्प हो तो इंसान कुछ भी कर सकता है। BPSC परीक्षा में सर्वोच्च स्थान पाने वाले संजीव कुमार सज्जन की कहानी भी कुछ ऐसी ही है। 4 मई उन्नीस सौ नवासी को bihar के मधेपुरा जिले में जन्मे संजीव कुमार सज्जन बचपन से ही मेधावी छात्र थे। पिता जनेश्वर प्रसाद यादव सिविल कोर्ट मधेपुरा में अधिवक्ता और माता नीता देवी एक कुशल गृहिणी थी। तीन बहन और दो छोटे भाइयों के बीच संजीव कुमार सज्जन का बचपन गांव मधेपुरा में ही बीता। इनकी शुरुआती पढ़ाई गांव के ही प्राथमिक विद्यालय से हुई। इसके बाद इन्होंने Shivnandan Prasad Mandal plus two school मधेपुरा से माध्यमिक तक की पढ़ाई की। वर्ष 2003 में आरपीएम कॉलेज मधेपुरा से भौतिक विज्ञान में अपना ग्रेजुएशन करने के बाद वर्ष 2014 में एमबीए आपदा प्रबंधन के लिए गुरु गोविंद सिंह विश्वविद्यालय दिल्ली का रुख किया। bihar प्रशासनिक सेवा के पहले प्रयास में प्रारंभिक परीक्षा में असफल रहने वाले संजीव कुमार सज्जन ने अपने तीसरे प्रयास में BPSC परीक्षा में सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया। इससे पहले 2015 की उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा में उनका चयन प्रांतीय पुलिस सेवा में हुआ और वर्तमान में वे रामपुर में पुलिस उपाधीक्षक फायर सर्विसेज के पद पर कार्यरत हैं। चयनित हो जाने के बाद भी संजीव सज्जन का पढ़ाई का सिलसिला रुका नहीं। वर्ष 2015 से ये मगध विश्वविद्यालय बोधगया से पर्यावरण अध्ययन पर पीएचडी की पढ़ाई में अध्ययनरत हैं। संजीव कुमार सज्जन अपनी कामयाबी का श्रेय अपने माता-पिता, अपने गुरुजनों और पत्नी के सहयोग के अलावा भाई कृष्ण वल्लभ यादव, रिटायर्ड टीचर एवं डॉक्टर नरेश कुमार रमन को देते हैं। संजीव कुमार सज्जन उन सिविल सेवा के प्रतियोगियों के लिए एक रोल मॉडल हैं जो तमाम कठिनाइयों और विपरीत परिस्थितियों के बावजूद अपनी मेहनत और लगन से नए मकाम हासिल करने का जज्बा रखते हैं।
आपका स्वागत है संजीव कुमार सज्जन जी। सबसे पहले आपको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं आपकी स्वर्णिम सफलता पर। संजीव जी, ये बताएं कि आपका सिविल सेवा परीक्षा की ओर रुझान कब और कैसे शुरू हुआ और इसकी तैयारी के दौरान आपको क्या रुकावटें महसूस हुई?
सिविल सेवा की तैयारी मैंने अपने ग्रेजुएशन के बाद ही शुरू किया था और हमारे इसमें हमारे एक मामा जी थे, वो BPSC में पास किए थे और उनका डेथ हो गया था, सोलहवीं रैंक आया था उनको। तो एक एक तो हमें उनकी प्रेरणा थी और दूसरी बात यह थी कि मैं जिस एरिया से बिलोंग करता हूँ वह काफ़ी पिछड़ा एरिया है, कोसी के बाढ़ से, कोसी का फ्लड प्रोन एरिया है और उसमें लोगों की जो गरीबी है वहाँ से हंड्रेड परसेंट लोग जो है माइग्रेट होकर के पंजाब और हरियाणा, दिल्ली लेबर का काम करने आते हैं। तो मुझे लगता था कि मैं किस पद पर जाऊँ कि मैं अपने सोसाइटी और समाज के लिए कुछ कर सकूँ और उसके लिए प्रशासनिक सेवा ही एकमात्र विकल्प था और इसीलिए मैं इसी की तैयारी तब से कर रहा था। यूपीएससी की भी मैंने कई बार परीक्षाएं दी, इंटरव्यू तक गया, लेकिन असफलता हाथ लगी। वर्तमान में मैं यूपी पुलिस में हूँ, लेकिन प्रशासनिक सेवा के माध्यम से समाज के उन वर्गों और उन लोगों की जो सेवा की एक एक अपॉर्चुनिटी मिलता है, एक अवसर मिलता है, वह मुझे इस सेवा के दौरान मिलेगा, इसीलिए मैंने bihar प्रशासनिक सेवा में अपना ऑप्शन दिया था।
सर, जैसा आपने कहा कि आप यूपी पुलिस के अंदर में डीएसपी के पद पर चयनित किए गए, डीएसपी भी एक काफ़ी प्रतिष्ठित पद है। आपने फिर से स्वयं को संघर्ष के लिए कैसे तैयार किया और कैसे आपने वर्क और प्रिपरेशन के बीच में एक जो तालमेल है वो बनाया कि आज आप इस मुकाम पे हैं?
जो पुलिस सेवा है, मैं जब उसमें ज्वाइन किया तब मेरी उसके प्रति एक भावना बदली। पुलिस सेवा में इसमें एक छोटा सा वाकया है। मैं हमारे रामपुर में शिक्षक भर्ती की परीक्षा हो रही थी और उसमें मुझे जोनल मजिस्ट्रेट का कार्यभार मिला हुआ था। तो जब हम लोगों की ब्रीफिंग हो रही थी तो उस ब्रीफिंग में ये बताया गया जो पुलिस के अफसर हैं वो गेट के बाहर तक देखेंगे और जो प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं वो गेट के अंदर की विधि व्यवस्था देखेंगे। तो जब पुलिस अधिकारी, जब प्रशासनिक अधिकारी को ऐसा लगेगा कि पुलिस की ज़रूरत है तो वो तब वो आपसे मदद मांगेंगे, अदरवाइज़ आप जो है सिर्फ गेट पर अपनी चौकीदारी करेंगे। इससे मुझे लगा कि पुलिस की जो महत्ता है वो कहीं ना कहीं प्रशासन में दूसरे दर्जे की है और प्रथम दर्जे पर जो है प्रशासनिक सेवा है। एक तो यह कारण था। उसके बाद ही मेरा इंटरव्यू का कॉल आया था, तो जब उसमें ऑप्शन भरना था तो मैंने bihar प्रशासनिक सेवा को नंबर वन दिया और bihar पुलिस सेवा को नंबर टू दिया था। और दूसरी चीज़ ये थी जो समाज के लोगों के लिए अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो पुलिस के पास एक बहुत लिमिटेड स्कोप है, जहाँ की सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर वो देखना है, अपराध होगा तो आपका काम शुरू होता है। लेकिन प्रशासनिक सेवा के लोगों को उनका एक बहुत वाइड रेंज है, जहाँ की वह सोशल वेलफेयर, सोशल मेजर्स और हर एक काम करने के लिए वो इनिशिएटिव स्टेप ले सकते हैं। तो इस दृष्टिकोण से मुझे प्रशासनिक सेवा के लिए मैंने ऑप्ट किया था और मुझे मिला भी। और जहाँ तक इस दौरान तैयारी का सवाल है, यह सत्य है कि तैयारी सर्विस के दौरान तैयारी करना बहुत दुरूह कार्य है और वह भी पुलिस में रहते हुए। लेकिन इसमें मैंने अपने टेक्नोलॉजी का बहुत उपयोग किया, खास करके मोबाइल पे जो इम्पोर्टेंट ऐप्स हैं, जैसे आपका भी जो चैनल आते हैं या और भी कई चैनल्स हैं, उन सारे चीज़ों को मैंने कई ऑप्ट किया और उसके माध्यम से हमने कोशिश की कि मैं हमेशा करंट अफेयर्स से अपने को अपडेट रखूं। मैं कहीं भी रहता था तो अपने बीबीसी सुन लेता था, न्यूज़ ऑन एयर सुन लेता था, तो करंट अफेयर्स मेरा हमेशा तैयार रहता था। छोटे छोटे नोट्स मैं बना के अपने पास रखता था, उसका फ़ोटो खींच के मोबाइल में रख लिया, तो उससे मैं उसको अपडेट करते रहता था। मुझे टाइमिंग की समस्या सिर्फ लगी इंटरव्यू के दौरान, जो मैं जितनी तैयारी करना चाहता था मैं उतना नहीं कर पाया, मॉक क्लासेस नहीं ज्वाइन कर पाया। लेकिन टाइम मैनेजमेंट अगर आप करना चाहें तो आप बहुत बेहतर तरीके से कर सकते हैं और इसके लिए एक अपना रूटीन फॉलो करें, जो भी काम है उसे कल के लिए न टालें। आज का काम हम आज ख़त्म कर दें, अगर आज का न्यूज़पेपर है उसे आज ही हम ख़त्म कर दिए, उसका सारे सब कुछ हम आज नहीं अगर पढ़ लिए तो हमारे कल के लिए कुछ कोई टास्क बचेगा नहीं। इसे मैंने काफ़ी फॉलो किया और उसका परिणाम सामने है।
सर, ये बताएं कि हम आमतौर पे सुनते हैं कि तैयारी के दौरान रणनीति का बहुत महत्व होता है और उसी के साथ में और भी ज़्यादा महत्व होता है मार्गदर्शन का।
जी।
तो दर्शकों को ये बताएं कि कैसे सही मार्गदर्शन का चुनाव किया जाए और सही रणनीति जो है वो जो नए छात्र हैं वो चुन पाए।
देखिए, मैं तो काफ़ी भाग्यशाली रहा कि मुझे तैयारी के शुरुआती दौर में ही विनय सर जैसे गुरु मिल गए, जिन्होंने मुझे जीएस पढ़ने के तौर तरीके पर मुझे मेरा बिल्कुल व्यू पॉइंट ही चेंज हो गया। और शुरुआती दौर में जिस प्रकार से उन्होंने हमारी बेसिक्स को ठीक किया और हमने एनसीईआरटी को पढ़ा और उसके बाद जिस तरह हमने यहाँ कोचिंग भी किया ध्येय आईएएस में विनय सर के मार्गदर्शन में, उससे मुझे बहुत बेनिफिट मिला। खास करके जिस तरह जब अगर आप देखें तो क्वेश्चंस के जो पैटर्न हैं वो दिन ब दिन चेंज होते जा रहे हैं। करंट अफेयर्स का इतना समावेशन हो रहा है कि ऐसे परिवेश में आ, मुझे लगता है कि आपका बेसिक्स बहुत अच्छा हो और उस पर जो है करंट अफेयर्स का अगर वो तड़का मिल जाए तभी कुछ हो सकता है, तभी बात बनेगी। क्वेश्चन उस तरीके से पूछे जा रहे हैं। तो इसके लिए हमने दिन रात कोशिश भी की। जैसे मान लीजिए अगर सुप्रीम कोर्ट का कोई वर्डिक्ट आया, इलेक्शन रिफॉर्म्स के मामले में अपराधी लोग चुनाव ना लड़ें, इस इस संबंध में कोई अगर जानकारी दी, तो इलेक्शन रिफॉर्म्स के जो हमारे नोट्स होते थे मैं वहाँ उसे नोट कर लेता था।
जी।
तो इस प्रकार से हमारे जो नोट्स हैं वो हमेशा अपडेट होते रहे, उसमें कभी कोई पुराना नहीं हुआ, वो हमेशा अपडेट रहा। एक बात। दूसरी बात, खास करके BPSC की तैयारी में जो मेंस का सिलेबस है उसके छोटे छोटे यूनिट बने हुए हैं, तो उस यूनिट्स में जितने भी सवाल आज तक पूछे गए, BPSC का जब से क्वेश्चन बैंक मार्केट में अवेलेबल है, तो उसके जितने भी सवाल मान लीजिए आज तक पूछे गए हैं उस यूनिट से, पार्टिकुलर यूनिट से, हमने उसको एक जगह लिख लिया। इसके बाद मुझे क्वेश्चन के पूछने का पैटर्न पता चला, जो क्वेश्चंस में किस प्रकार से पैटर्न चल रहे हैं, और उसके अनुसार फिर मैंने अपनी स्ट्रेटजी बनाई। हर एक यूनिट के अनुसार मैंने अपना सिनॉप्सिस बनाया और उस सिनॉप्सिस के आधार पर मैंने अपना रिस्पॉन्स किया। तो ये मुझे काफ़ी फ़ायदेमंद हुआ। और ख़ास करके प्रतिदिन जब मुझे समय की कमी रहती थी, मैं बीबीसी इंटरनेट पे सुन लेता था, न्यूज़ ऑन एयर सुन लेता था, राज्यसभा टीवी सुन लेता था। तो इस वजह से मुझे करंट अफेयर्स काफ़ी अपडेट रहा और मुझे कभी दिक्कत महसूस नहीं हुई कि मेरी तैयारी अधूरी है। और इस पूरे जर्नी में, चूँकि मैं काफ़ी लंबे समय से इसकी तैयारी कर रहा था, पूरे जर्नी में प्रतिदिन अपने को मोटिवेटेड रखता था, न्यूज़ के माध्यम से और इंस्पिरेशनल क्योट्स के माध्यम से अपने को मोटिवेट रखता था और उसका मुझे फ़ायदा भी मिला।
संजीव जी, अभी आपने कुछ समय पहले बताया कि आपको इंटरव्यू के लिए बहुत ज़्यादा तैयारी करने का मौका नहीं मिला या आप समय नहीं निकाल पाए, लेकिन फिर भी आपने one of the highest marks achieve किए हैं BPSC के जो इंटरव्यू हैं उसमें। तो इसी से प्रश्न उठता है कि व्यक्तित्व निर्माण का इस तैयारी के अंदर में कितना महत्व है, और हमारे दर्शकों को बताएँ कि जो नए छात्र हैं वो व्यक्तित्व निर्माण की तैयारी की शुरुआत कैसे कर सकते हैं।
जी बिल्कुल। देखिए, व्यक्तित्व निर्माण और साक्षात्कार में मार्क्स दोनों एक, मुझे लगता है कि एक ही प्रक्रिया है। जब से आप स्कूलिंग आपकी शुरू होती है, जब से आप छात्र जीवन में प्रवेश किए, जब से आपने होश संभाला और जब आप इंटरव्यू के चैम्बर में घुसते हैं, तब तक की जो आपकी जर्नी है वो सारा आपका साक्षात्कार है। मेंस का सिलेबस, पीटी का सिलेबस तो वेल डिफाइंड है, उसको आप पढ़ लेंगे तो मार्क्स आ जाएगा। इंटरव्यू के साथ ऐसी बात नहीं है, उसका कोई सिलेबस नहीं है।
जी।
सबसे पहली बात है कि शुरुआती दौर से, छात्र जीवन से ही काफ़ी जैसे ऐसे कंपटीशन, भाषण प्रतियोगिता, निबंध प्रतियोगिता और स्कॉट्स गाइड और एनसीसी में मैं था, तो व्यक्तित्व निर्माण उस तरफ से होता था।
जी।
मुझे लोगों के सामने बोलने के लिए दिया जाता था, मैं बोलता भी था, मैं परेड कमांडर रहा, तो वो सब एक हाई स्कूलिंग का जो बैकग्राउंड था वो काफ़ी काम आया।
वर्तमान समय में मैं पुलिस में कार्यरत भी हूँ, तो इस वजह से भी एक था जो लोगों को हमेशा डील करने की एक हमारी वो रहती है पुलिस विभाग की, तो उसका काफ़ी बेनिफिट मिला। लेकिन इसके साथ साथ जो व्यक्तित्व निर्माण में और भी कई चीज़ें हैं, जैसे कि जो बड़े बड़े महापुरुषों हैं उनका जो जीवनी पढ़ना, उससे अपने को एनर्जेटिक करना, उसके बाद जो है जैसे मान लीजिए जो भी हिंदी की जो कहानियाँ, जैसे प्रेमचंद सब की कहानियाँ हैं, वो सब पढ़ने से समाज का एक हमें ओवरव्यू आता है।
जी।
जवाहरलाल नेहरू की जो कई किताबें हैं वो मैंने पढ़ी है, तो उस सबसे एक तो वो हमें मेंस में भी सहयोग देता है और हमारा व्यक्तित्व निर्माण भी होता है। तो आने वाले जो भी छात्र हैं उनको, उनके लिए मेरा यही कहना है कि जब भी आपको समय मिले अपनी हॉबी ऐसी विकसित करें जिस हॉबी को आप बोर्ड के सामने प्रोड्यूस कर सकें। जैसे मेरी हॉबी गार्डनिंग थी, तो मैंने बेधड़क गार्डनिंग को रखा भी, उससे जो जितने भी सवाल पूछे गए मैंने उसका जवाब भी दिया, और गार्डनिंग को मैंने किचन गार्डनिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग से जोड़ दिया, तो इसका काफ़ी बेनिफिट मिलता है।
जी।
और यह एक सतत और ये प्रैक्टिस की चीज़ है, ये आप एक दिन में नहीं कर पाएंगे, आपको इसके बारे में सोचना पड़ेगा। जिस क्षेत्र की भी आप हॉबी बनाएं उस हॉबी के लिए आप प्रयास करें, अच्छे अच्छे बुक्स को पढ़ें और उसके बाद ही इसमें आप अच्छा कर पाएंगे।
जी। सर, ये भी बताएं कि लोगों का मानना है और आमतौर पर नए छात्रों का मानना है कि माध्यम का एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल रहता है तैयारी में। आपका माध्यम हिंदी रहा और आपके जो मेंस में मार्क्स हैं वो वन ऑफ द हाईएस्ट है अब तक की BPSC की हिस्ट्री में। सर, ये बताएं कि जो कॉमन कंसेप्शन होता है या कॉमन जो धारणा होती है छात्रों में कि अंग्रेज़ी माध्यम के छात्रों को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है या उनको फ़ायदा ज़्यादा मिलता है, तो उसके बारे में आपका क्या कहना है?
हिंदी माध्यम के छात्र के साथ सबसे बड़ी समस्या यही है कि वो नकारात्मक ऊर्जा और उनके अंदर एक जो पहले से एक अपनी धारणा बना लेते हैं कि मैं हिंदी माध्यम का छात्र हूँ तो हमारे मार्क्स कम आएंगे। दरअसल दिक्कत भी यहीं से शुरू होती है और इसका समाधान भी देखिए यहीं पर है। दिक्कत यह है कि अगर आपने हिंदी माध्यम का के आप छात्र हैं तो आपके पास शब्द को जो चयन करने की क्षमता है वो बेहतरीन होनी चाहिए। इंग्लिश माध्यम के छात्र शब्दों का चयन बहुत अच्छे से करते हैं। कई बड़े बड़े वाक्यों को वो छोटे एक शब्द में कहने की उनके अंदर क्षमता होती है और जिसके कारण वो आ, कम जगह में ज़्यादा चीज़ों को लिख पाते हैं। मैंने इसका अपनी तैयारी के दौरान, प्रैक्टिस के दौरान पूरा पूरा ख्याल रखा। शब्दों का चयन मैंने कई कई अच्छे शब्द का मैं ग्रामर से या बुक से, खास करके प्रेमचंद के मैं सारे नॉवेल को पढ़ चुका हूँ। इन सब चीज़ों की वजह से मेरे पास शब्द की कोई कमी नहीं थी। मेंस के समय जीएस की तैयारी के दौरान सर्वेश सर की एक बुक आई थी।
जी।
वो बुक नो डाउट वो बुक में थोड़े कठिन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन उन मेरे जीएस के मार्क्स का बेस ही वही बुक रहा। उन कठिन शब्दों का इस्तेमाल करने से हमारी जो अभिव्यक्ति है वो बेहतरीन होती है और इसका फ़ायदा भी मिला, क्योंकि वो एक ऐसी परीक्षा है मेंस जहाँ की एलिमिनेशन प्रोसेस है, वहाँ लोगों को छांटना है। छांटने के दौरान अगर आपकी शब्दों का चयन अगर आप अच्छे से नहीं करेंगे तो वहाँ पर आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। शब्द आपको बिल्कुल बंधा हुआ होना चाहिए।
जी।
मतलब अगर शुरू से हमने शुरू किया एक पैराग्राफ तो ऐसा होना चाहिए कि पूरा एक समा बांध दिया आपने, और वो समा आपके आंसर के लास्ट तक होना चाहिए। और BPSC में खास करके मैंने इस चीज़ को फील किया कि जो लास्ट पैराग्राफ है, जो कंक्लूजन का पार्ट है, उसे आधा पेज में करने से बहुत बेनिफिट है।
जी।
और उस आधा पेज को आप जितना अच्छे से समा बांधेंगे, शब्दों का चयन बहुत ज़्यादा की का हर्षिकार दीर्घिकार का गलती ना करें, बहुत अच्छे से उसको बांधें, थोड़ा बहुत उसमें नेशनल इंटरनेशनल रिपोर्ट का जिक्र करें, आपके मार्क्स ज़रूर अच्छे आएंगे। थोड़ा बहुत डायग्राम का यूज करें जीएस में।
जी।
मान के चलिए अगर जैसे कि एक क्वेश्चन पूछा गया था जीएस में एनर्जी कंजम्पशन पर, मैंने उसमें बिल्कुल एक पाई चार्ट बनाया। पाई चार्ट में हमने दिखाया कि भाई तापीय ऊर्जा bihar में इतना है, हमने ये दिखाया कि भाई इसमें जो जल की ऊर्जा है वो इतना है और न्यूक्लियर एनर्जी हमारा जीरो है, तो उसको हमने जीरो शो किया और उसे हमने पाई चार्ट के माध्यम से दिखा दिया। जहां आप डायग्राम नहीं बना सकते हैं वहां आप जो है सेंटेंस का ही फ्लो चार्ट बनाइए, लेकिन इस सब का असर पड़ता है। इसीलिए माध्यम कोई बड़ी चीज़ नहीं है। जब भी फुर्सत मिले, कई सारी हिंदी की अच्छी अच्छी मैगजीन्स है जिसे आप पढ़ सकते हैं। आहा ज़िंदगी है, कादम्बनी है और प्रेमचंद के नॉवेल हैं, वो तो खैर एक माइल्ड स्टोन है।
जी।
इस सबको देखिए, शब्द के अपने डिक्शनरी में वो रखिए, हिंदी शब्दकोश का ऐप रखिए और उससे पर्यायवाची शब्द शब्द का चयन कीजिए। जैसे मान लीजिए गर्भवती है, अगर आप गर्भवती लिखते हैं तो ये एक सामान्य है, अगर आप वहीं पर परिग्राही लिखते हैं तो वह एक परिष्कृत शब्द है।
जी।
तो इन सब का मैंने अपने प्रैक्टिस के दौरान ही इसका मैंने तैयारी किया था और उसका परिणाम भी आपके सामने है।
जी। तो अभिव्यक्ति पे ज़्यादा जोर दिया जाए माध्यम की बजाय।
जी
तो संजीव जी, कुछ हल्की फुल्की बातें भी करते हैं।
सर।
जैसे सर आपने कहा कि आपकी, आप फुर्सत के समय में गार्डनिंग करना पसंद करते हैं, इसके अलावा और क्या करना पसंद करते हैं आप?
जी। मैं बचपन से प्रेमचंद को पढ़ता था। मैं जब टेंथ तक था तो प्रेमचंद के सारे नॉवल मैं पढ़ चुका था।
जी। जी।
आज भी जब मुझे समय मिलता है तो मैं प्रेमचंद को फिर से पढ़ने लगता हूँ। उससे एक तो मुझे समाज, मुझे ऐसा लगता है कि प्रेमचंद जो हमारी उंगली पकड़ के समाज को दिखा रहे हैं। आज से पचास साल पहले जैसा समाज था आज भी वैसा ही दिख रहा है।
हम्म।
तो एक तो वो है फुर्सत के क्षण में। फणीश्वर नाथ रेणु को मैंने कई बार पढ़ा है। रविन्द्रनाथ टैगोर के बुक्स पसंद हैं। महात्मा गांधी का जो एक्सपीरियंस विद ट्रूथ है उसको मैंने कई बार पढ़ा है।
एक तो ये नॉवेल वोवेल पढ़ता हूँ, दूसरा गार्डनिंग करता हूँ, और तीसरा इसके बाद जब समय मिलता है तो मैं जो भी नेचुरल स्पेस हैं, जैसे जो भी टाइगर रिजर्व है और ये सब है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, ये सब मैं घूमने चला जाता हूँ।
जी। सर, इसके अलावा आपका पसंदीदा खाद्य पदार्थ या पसंदीदा कोई खाने की डिश या ऐसा कुछ जो आपको बहुत पसंद है?
हम लोग bihar से बिलोंग करते हैं और bihar में स्टूडेंट लाइफ में चावल, दाल और चोखा बहुत खाते हैं और स्टूडेंट लाइफ में खिचड़ी चोखा, वो आलू को मैश करके बनाते हैं चोखा, आप लोग नहीं जानते होंगे।
जी। जी।
<laughs> तो वो बहुत खाते हैं, तो वही है और कोई विशेष डिश नहीं है, जो मिल जाए। नॉन वेज सब मैं खाता हूँ, तो जब भी कुछ मिल जाता है खा लेते हैं, ऐसा कुछ स्पेशल नहीं है। जी।
प्रेमचंद के अलावा आपके और कोई पसंदीदा लेखक?
प्रेमचंद के अलावे मैं, हमारे पिताजी शुरू से शरद चंद्र चट्टोपाध्याय को पढ़ने देते थे, तो उसको मैंने पढ़ा है।
जी।
और मैंने आपको बताया रविन्द्रनाथ टैगोर को मैं बहुत पसंद करता हूँ, तो मेरी उधर इंटरेस्ट शुरू से ही रही थी।
जी।
और मुझे उस समय पता नहीं चला था कि इसका फ़ायदा मुझे आगे चल के मिलेगा, लेकिन आज अगर आप मेरी लेखनी में देखेंगे तो जितनी पकड़ है और अभिव्यक्ति जितनी अच्छी हुई, वो सब उसी समय की देन है।
हम्म। जी।
पढ़ते पढ़ते यहाँ तक पहुँचे हैं तो उसका फ़ायदा तो होता है व्यक्तित्व में।
और आपके जीवन में ऐसे कोई अध्यापक या ऐसे कोई मार्गदर्शक जिनका महत्वपूर्ण रोल रहा हो?
जब सर मैं बिलो टेंथ था तो उस समय एक हमारे सत्यनारायण बाबू हुआ करते थे, वो मैथ के टीचर थे, वो फार्मूला हर एक सैटरडे को पूछते थे और फार्मूला नहीं बताने पर काफ़ी पिटाई करते थे।
जी।
तो मुझे लगता है कि मैथ जो उस समय मेरा स्ट्रॉन्ग हुआ, सारे फार्मूला सब याद हो मतलब हुए, उसके पीछे सत्यनारायण बाबू की काफ़ी अहम भूमिका रही। जब उसके बाद आए तो मैं एक महंती सर थे, उन्होंने काफ़ी साइंस में काफ़ी सपोर्ट किया। नागेंद्र बाबू थे, वो हमारे एस्से और निबंध की काफ़ी प्रैक्टिस कराते थे, उसका फ़ायदा भी मिला।
जी।
यूपीएससी तैयारी के दौरान जब यहाँ आया तो विनय सर के संसर्ग में आया। विनय सर इतनी सारी बातें कम समय में बोल जाते थे कि उसे डाइजेस्ट करना जो है दिन भर में डाइजेस्ट नहीं हो पाता था। आज उसका बेनिफिट लगता है कि सर दस मिनट में एक आंसर राइटिंग देते थे, दस मिनट में लिख के दो, तो आज उसका बेनिफिट पता चला कि सच में उसका क्या बेनिफिट है। तो इन सारे गुरुओं की हमारे लाइफ में बहुत अहम भूमिका रही है।
तो संजीव कुमार जी, हमारे साथ वक्त बिताने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि आपका सफलता का ये सफ़र आपके प्रशासनिक कार्यकाल में भी बरकरार रहे।
जी, thank you sir.
धन्यवाद।
Okay.